Bihar board inter matric परीक्षा 2024 में बहुत बड़ा बदलाव कर दिया गया है। नए तरीके से परीक्षा ली जाएगी, चाहे वो परीक्षा सेंटर हो, एडमिट कार्ड हो, प्रश्न पत्र हो या जो मार्किंग दिए जाएंगे एग्जाम के बाद, वो सब कुछ में बदलाव कर दिया गया है। छात्र को नए तरीके से अब तैयार होकर एग्जामिनेशन सेंटर जाना होगा और नए तरीके से परीक्षा जो है वो यहाँ पे ली जाएगी। यानी अब तक जितने सालों से परीक्षा होती आ रही थी वो बिल्कुल यहाँ पे बदल दिया गया है। नए तरीके से के के पाठक इस बार जो है परीक्षा bihar board में कंडक्ट कराने जा रहे हैं। आपको बता दें कि आपका परीक्षा सेंटर कहीं भी पड़े, चाहे वो ग्रामीण क्षेत्र हो, शहरी क्षेत्र हो, सब में नए तरीके एक समान लागू किए जाएंगे। यानी पहले की तरह किसी में भेदभाव नहीं होगा, सभी सेंटर में एक समान तरीके से परीक्षा ली जाएगी। तो इस वीडियो में सब कुछ बात करेंगे कि किस तरीके से आपकी परीक्षा होगी, क्या बदलाव किया गया है, चाहे वो परीक्षा सेंटर को लेकर हो, एडमिट कार्ड को लेकर हो, क्वेश्चन के जो प्रारूप पूछे जा रहे हैं, जो क्वेश्चन का लेवल है उसे लेकर हो, या परीक्षा हॉल में जो बदलाव किए जाएंगे, जो जब एग्जाम में परीक्षार्थी जाएंगे एग्जाम देने एग्जाम हॉल में, तो उसके अंदर क्या यहाँ पे चेंजिंग किए गए हैं, किस तरीके से सारे बदलाव को एक एक करके यहाँ पे देखते हैं। इससे पहले वीडियो को पूरी ध्यान से देखिएगा और चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर लेंगे ताकि bihar board की हर अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। तो फटाफट वीडियो को लाइक और शेयर कर दे अपने दोस्तों के साथ ताकि उन्हें भी सही जानकारी मिल सके। तो आइए जानते हैं कि क्या चेंजिंग किया गया है जो अब तक नहीं हुआ था, इस बार किस तरीके से वो सारा कुछ यहां पे होने जा रहा है। सबसे पहले बात करें एडमिट कार्ड की कि एडमिट कार्ड में क्या चेंजिंग रहेगा इस बार। देखिए, पहले का जो एडमिट कार्ड आता था उसमें छात्र की जो फोटो होती थी, हस्ताक्षर होती थी, वो तो रहता ही था, लेकिन इस बार जो है वो बायोमेट्रिक जो है वो यहाँ पे लाया जा रहा है। यानी आपका जो है थंब इंप्रेशन जो है वो एग्जामिनेशन सेंटर पे लिया जा सकता है, ऐसी बातें निकलकर सामने आ रही है। यानी अब किसी छात्र के बदले कोई दूसरा छात्र एग्जाम नहीं दिएगा, क्योंकि आधार कार्ड पहले ही आधार कार्ड नंबर जो है वो आपके एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने के टाइम आपको वहां पे दे दिया गया था। तो जैसे ही आप थंब इंप्रेशन लगाएंगे आपकी सारी डिटेल्स वहां पे आ गई जाएगी कि आप रियल स्टूडेंट है या नहीं। यानी कोई सेटर अब नहीं बैठ सकता है bihar board की इंटर मैट्रिक परीक्षा में। तो ये हो गया पहला चेंजिंग जो कि आपको एडमिट कार्ड में देखने को मिल जाएगा। सभी बदलाव की बात यहां पे कर लेते हैं। अब बात कर लेते हैं कि परीक्षा सेंटर के अंदर जो है क्या बदलाव किया गया है। तो परीक्षा सेंटर की बात कर ले तो पहले के जो परीक्षा सेंटर होते थे जो आपके टाउन में होते थे या अगर आपके देहाती एरिया में होते थे, उसमें बहुत बड़ा चेंजिंग देखने को मिलता था कि कहीं बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट एग्जाम होती थी तो कहीं बहुत ज़्यादा ढील दिया जाता था। लेकिन जब से के के पाठक आए हैं सभी को समान रूप से लेने की कोशिश कर रहे हैं और इसी के मद्देनजर अब जो है बिहार के किसी भी सेंटर पे जो एग्जाम होगा वो कदाचार रहित होगा, यानी थोड़ी सी भी कदाचार नहीं की जाएगी। अगर कोई भी टीचर कदाचार करते हुए पकड़े जाते हैं या कदाचार कराते हुए पकड़े जाते हैं तो उन्हें डायरेक्ट एक्सपेल्ड कर दिया जाएगा, नौकरी से बर्खास्त कर दिया जाएगा। और जो छात्र अगर कदाचार करते हुए पकड़े जाते हैं तो उन्हें चार साल एग्जाम में नहीं बैठने दिया जाएगा। यानी बहुत ही सख्त यहां पे नियम जो है वो यहां पे लाया जा रहा है। तो एग्जामिनेशन सेंटर के अंदर छात्र को बिल्कुल संभल कर एग्जाम देना है ताकि आप कहीं कदाचार वाले में फंस ना जाए और अगर कॉपी छीन जाती है तो कहीं ना कहीं आपका चार साल कैरियर बर्बाद हो सकता है। इसीलिए बिल्कुल तैयार होकर एग्जामिनेशन सेंटर जाना है कि जीरो परसेंट कदाचार इस बार जो है फाइनल एग्जाम में लिया जाएगा। आपको पता है कि के के पाठक इस मामले में बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट हैं, जैसा कि 75% का नियम लागू किया गया था और सभी कॉलेज में बिल्कुल जारी कर दिया गया और बहुत सारे छात्रों का नाम भी काटा गया। ठीक है, अब यहां पे बात कर लेते हैं कि क्वेश्चन जो है वो किस प्रकार के होंगे। तो क्वेश्चन देखिए, जैसा कि पैटर्न पिछले साल 2023 में पूछा गया था उसी पैटर्न पे 2024 में पूछा जाएगा। किसी तरह का छेड़छाड़ नहीं किया गया है जिससे छात्रों को कोई परेशानी ना हो। जैसे आप तैयारी कर रहे हैं, है ना, यानी पिछले साल के पैटर्न पे सेम पैटर्न रखा गया है। लेकिन इस बात का ध्यान रखेंगे कि क्वेश्चन बैंक से कम से कम पढ़ने की कोशिश करें, क्योंकि क्वेश्चन बैंक के क्वेश्चन इस बार नहीं आने के पूरे चांसेज हैं। अगर आ भी गए तो चार से पांच क्वेश्चन ही आपके टकराएंगे। तो अब बात कर लें कि आखिर क्वेश्चन आएंगे कहां से, क्या मॉडल पेपर से आएंगे? तो मॉडल पेपर bihar board एक ही सेट जारी करेगी, ठीक है, जो कि सिर्फ और सिर्फ डेमो होगा और छात्र को देखने के लिए जारी किया जाएगा कि इस बार पैटर्न जो है वो किस बेसिस पे होगा, है ना, क्या कितने ऑब्जेक्टिव होंगे, कितने सब्जेक्टिव होंगे, इसके लिए मॉडल पेपर जारी किया जाएगा। उससे क्वेश्चन फाइनल एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे। ठीक है, तो छात्र को इस चैनल के थ्रू जो है असाइनमेंट दिया जा रहा है तो वो भी ले लेंगे और यहां पे कैसे लेना वो बात तो करेंगे ही करेंगे, साथ ही साथ एक और भी बदलाव किया गया है वो भी इसी वीडियो में बात करेंगे, तो पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा। जो भी छात्र इस बार ट्वेल्थ इंटर की परीक्षा देने वाले हैं 2024 में, चाहे वो आर्ट्स के स्टूडेंट हैं, साइंस के स्टूडेंट हैं या कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, आप सभी के लिए असाइनमेंट लेकर आया गया है। यानी कि इससे बाहर एग्जाम में कुछ नहीं पूछेगा, सिर्फ आपको इतना ही आपको पढ़ लेना है। किसी भी तीन सब्जेक्ट का लेते हैं तो आपको एक हजार रुपये जो है वो आपको पे करने होते हैं, और अगर ऑल सब्जेक्ट का लेते हैं तो आपको तेरह सौ रुपये देने होते हैं, जो कि आपको nine five zero four five one zero five double zero इस नंबर पे फोन पे या गूगल पे के माध्यम से पेमेंट करके इसी नंबर पे आपको व्हाट्सएप पे स्क्रीनशॉट भेजना है और आपको हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में आपको पीडीएफ जो है वो यहाँ पे भेज दिए जाएंगे और इसी से तैयारी करनी है। इसके बाहर एक भी क्वेश्चंस नहीं आएंगे क्योंकि ये असाइनमेंट जो है वो इसी बेस्ट पे तैयार किया गया है कि फाइनल एग्जाम में 90% छात्र इस असाइनमेंट को पढ़कर बिल्कुल ला सकते हैं। दो महीने डेढ़ महीने में भी अगर आप ये असाइनमेंट ले रहे हैं तो आप आसानी से इसे पढ़कर एग्जाम में हर क्वेश्चन का आंसर लगा सकते हैं। ठीक है, सभी स्टूडेंट के लिए, चाहे आप तैयार हैं अभी तक या नहीं तैयार हैं, कमजोर हैं या तेज हैं, सभी के लिए असाइनमेंट ये रामबाण है, तो जरूर से इसे ले लें और एग्जाम में तहलका मचाएंगे। अब देखिए यहां पे आगे बात करें कि आगे कौन सा बदलाव किया गया है। क्या जब हम परीक्षा दे के आएंगे छात्र तो जो मार्किंग होगा वो किस बेसिस पे होगा? जो टेन परसेंट का ग्रेस मार्क्स मिलता था पहले, क्या वो इस बार मिलेगा या नहीं मिलेगा? देखिए यहां पे खुलकर तो नहीं बताया गया कि कितना ग्रेस मार्क मिलेगा, लेकिन जो खबर आ रही है कि ग्रेस मार्क्स छात्रों को इस बार भी मिलेगा, लेकिन उसमें कुछ नए शर्तों के तहत मिलेंगे, यानी इतनी आसानी से ग्रेस मार्क्स नहीं मिलने जा रहा है। सबसे पहले बात करें हिंदी और इंग्लिश में तो कोई ग्रेस मार्क्स नहीं मिलेगा। अगर आपका एक नंबर से भी आप हिंदी इंग्लिश में फेल होंगे तो कोई भी आपको नंबर नहीं बढ़ेगा, ठीक है। लेकिन अदर सब्जेक्ट हिंदी या इंग्लिश की बात कर ले, हिंदी इंग्लिश को छोड़कर, ठीक है, अदर कोई भी सब्जेक्ट में आपके जो टेन परसेंट का ग्रेस मार्क्स पिछले साल मिलता था, इस बार भी ग्रेस मार्क्स मिलेगा, लेकिन कितना परसेंट मिलेगा इस पे कोई भी यहां पे आंसर नहीं दिया गया है, ठीक है। अब इस बार ग्रेस मार्क्स जो मिलेगा आपकी कॉपी पे डिपेंड करेगा कि आपने कॉपी कैसे लिखी है। अगर टीचर को लगता है कि कॉपी साफ सुथरी है, अच्छे से लिखी गई है, छात्र दो नंबर तीन नंबर से फेल कर रहा है, तो वहां पे आपको नंबर दिए जाएंगे, सभी को ग्रेस मार्क्स नहीं दिया जाएगा। यानी इस बार आपको पूरे तैयार होके जाना है। और इसके लिए इस चैनल पे आपको पता है कि शाम साढ़े छह बजे से लगातार एक एक सब्जेक्ट की तैयारी कराई जा रही है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और प्लेलिस्ट में जाएंगे जहां पे आपको क्रैश कोर्स का वीडियो मिलेगा, वहां से आप एक एक क्वेश्चन लगा लीजिए ताकि एग्जाम के लिए बिल्कुल तैयार हो जाएं। और टेलीग्राम whatsapp group का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसे ज्वाइन करें और शाम साढ़े छह बजे से जो क्रैश कोर्स कराया जा रहा है इस चैनल पे उसे बिल्कुल फ्री में करें और एग्जाम में झंडा गाड़ें। तो मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें ताकि उन्हें जानकारी मिले और एग्जाम के लिए आज से वो बिल्कुल सटीक तरीके से तैयारी करें। Thanks for watching this video. मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ।